Hello students, SN professional classes से मैं हेमंत गुप्ता आज आपके लिए लेके आया हूँ जो हमारी सीरीज़ चल रही है ccs university 2021 main examination में बीकॉम फाइनल ईयर का एक सब्जेक्ट है Economic Law, उसके महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि 2021 एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, तालाबंदी में सम्मिलित नहीं है। तालाबंदी में किसे शामिल नहीं किया गया है? तो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है नियोक्ता द्वारा रोजगार के स्थान को स्थायी रूप से बंद करना तालाबंदी में शामिल नहीं होता। इसका क्या मतलब है कि नियोक्ता के द्वारा रोजगार के स्थान को अस्थायी समय के लिए बंद करना तालाबंदी में शामिल होगा। नियोक्ता द्वारा किसी न किसी रूप से कार्य को रोकना तालाबंदी में शामिल होगा और कार्य स्थगित करना ये भी तालाबंदी में शामिल होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिकायत निपटान अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है या की जाती है जहां श्रमिकों की संख्या होती है। हमारे को बताना है जहां श्रमिकों की संख्या 50 होती है, 50 या 50 से अधिक होती है, तो वहां पर शिकायत निपटान अधिकारी की नियुक्ति की जाती है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक विवाद अधिनियम की किस धारा के अंतर्गत श्रम न्यायालय की स्थापना की जाती है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान रखेंगे। औद्योगिक विवाद अधिनियम की धारा 7 के अंतर्गत श्रम न्यायालय की स्थापना की जाती है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक विवाद का निपटारा किसके द्वारा नहीं किया जा सकता? तो ध्यान रखेंगे, औद्योगिक विवाद का निपटारा नियोक्ताओं के संघ के द्वारा, एम्प्लॉयर्स एसोसिएशन के द्वारा नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। परिवेदना निवारण समिति में कार्यवाही पूरी करने की अवधि कितनी है? कितने दिन की अवधि बताई गई है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 30 दिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कार्य समिति का गठन किया जाता है। कार्य समिति का गठन किसके द्वारा किया जाता है? ये नियोक्ताओं के द्वारा किया जाता है, नियोक्ता के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्य समिति के सदस्यों की अधिकतम संख्या, कार्य समिति के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? ये अधिकतम संख्या 20 होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। औद्योगिक विवाद का आर्थिक कारण है। औद्योगिक विवाद का आर्थिक कारण विवेकीकरण, कम मजदूरी, कार्य की असंतोषजनक दशाएं और उपरोक्त सभी। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी के कारण औद्योगिक, ये सभी औद्योगिक विवाद के आर्थिक कारण में शामिल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 89, औद्योगिक विवाद संबंधित होता है रोजगार की शर्तों से, श्रम की दशाओं से, किसी व्यक्ति की नियुक्ति अथवा सेवा मुक्ति से या उपरोक्त में से कोई भी। तो ध्यान रखेंगे औद्योगिक विवाद उपरोक्त तीनों में से किसी भी संदर्भ में हो सकता है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग में सम्मिलित नहीं है? निम्न में से कौन सा उद्योग में सम्मिलित नहीं है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वह है खादी एवं ग्रामोद्योग, अस्पताल तथा औषधालय, शैक्षिक, वैज्ञानिक और शोध एवं प्रशिक्षण संस्थान, अर्थात ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या कि उद्योग में किसे शामिल किया जाएगा? मुख्य रूप से उद्योग में लाभ कमाने के उद्देश्य से संबंधित क्रियाओं को शामिल किया जाता है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि उद्योग में शामिल नहीं किया जाएगा, तो उद्योग में ये सभी संस्थाएँ लाभ कमाने के उद्देश्य से नहीं चलाई जाती। ये धर्मार्थ कार्य का इनका जो मेन उद्देश्य है वो समाज हित का कार्य है, इसलिए ये उद्योग में शामिल नहीं किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेडमार्क अधिनियम प्रभावी हुआ किस तारीख से? हमारे को बताना है ट्रेडमार्क अधिनियम किस तिथि से प्रभावी हुआ। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वह है 15 सितंबर 2003 से, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेडमार्क में सम्मिलित है। ट्रेडमार्क में क्या सम्मिलित है? ऑप्शन दिए गए हैं सामूहिक मार्क, मार्क, प्रमाणन ट्रेडमार्क या उपरोक्त सभी। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है उपरोक्त सभी, यानी कि सामूहिक कार्ड, मार्क, प्रणा, प्रमाणन ट्रेडमार्क, ये सभी ट्रेडमार्क में शामिल किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामूहिक मार्क का स्वामी होता है। सामूहिक मार्क का स्वामी कौन होता है? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है कोई व्यापार संघ, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेडमार्क के पंजीयन की अवधि कितनी होती है? ट्रेडमार्क के पंजीयन की अवधि 10 वर्ष की होती है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपसे पूछ रहा है कि कोई भी व्यक्ति जो ट्रेडमार्क रजिस्ट्रार के आदेश से पीड़ित हो वह कहाँ पर अपील कर सकता है? तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है बौद्धिक संपदा अपील बोर्ड के पास, इंटेलेक्चुअल अपीलेट बोर्ड के पास अपनी अपील कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बौद्धिक संपदा अधिकारों में सम्मिलित अधिकार है औद्योगिक डिजाइन, व्यापारिक रहस्य, भौगोलिक संकेत या उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है उपरोक्त सभी को बौद्धिक संपदा अधिकारों में सम्मिलित अधिकार है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। औद्योगिक औद्योगिक संपदा अधिकारों के संरक्षण हेतु प्रथम बड़ी अंतर्राष्ट्रीय संधि कब हुई थी, कब की गई थी? सन अठारह सौ तिरासी में की गई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98, पेटेंटधारी वह व्यक्ति है जिसका नाम पेटेंट रजिस्टर में पेटेंट के हस्तांकित के रूप में लिखा जाता है, जिसका नाम पेटेंट रजिस्टर में पेटेंट के स्वामी के रूप में लिखा जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है दोनों, ए और बी दोनों। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेटेंट संशोधन अधिनियम 2002 के अनुसार प्रत्येक स्वीकृत पेटेंट की अवधि कितने वर्ष की होती है? तो ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है 20 वर्ष। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानते हैं। पेटेंट अधिनियम की किस धारा में अपीलीय परिषद बोर्ड को परिभाषित किया गया है? तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है धारा 116, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। तो ये थे स्टूडेंट्स हमारे ccs university 2021 main examination subject है Economic Law के 100 क्वेश्चन। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपने पिछले वीडियो नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में जाकर के आप Economic Law और अन्य विषयों के भी पेपर ज़रूर चेक कर लें, जिससे ताकि आपकी अच्छी तैयारी हो, क्योंकि previous year paper को तैयार करने से आपको एक आइडिया लग जाता है किस पैटर्न के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और साथ ही साथ स्टूडेंट ये देखा गया है कि previous year paper में से भी आपके पास 10 से 15% क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं, तो उनको भी आप ज़रूर तैयार कर लेंगे।
Okay students, best of luck for your examination.